Hello friends, business mantra में आपका स्वागत है। आज मैं महिलाओं के लिए कुछ खास जानकारी लेकर आई हूँ, जिससे महिलाएं अपनी लाइफ को बदल सकती है। महिलाएं कारोबार से संबंधित कुछ खास ट्रेनिंग हासिल करके अपनी ज़िंदगी में खुशहाली ला सकती है। ये ऐसी ट्रेनिंग है जो महिलाओं को स्वावलंबी बनने में मदद करती है। गांव की महिलाएं हो या शहर की, पढ़ी लिखी महिलाएं हो या अनपढ़, उन्हें कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इन मुसीबतों से निजात पाने के लिए महिलाएं कारोबार से जुड़ी छोटी सी ट्रेनिंग लेकर अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बना सकती है, अपने पैरों पर खड़ी हो सकती है। यहाँ मैं संध्या की कहानी सुनाना चाहूँगी। संध्या की स्टोरी से आप अच्छी तरह से समझ जाएंगी कि महिलाओं को कोई भी छोटी सी ट्रेनिंग क्यों लेनी चाहिए। संध्या की कम उम्र में शादी हो चुकी थी। शादी के बाद वो गांव से शहर चली आई। इंदौर में उसका पति ऑटो रिक्शा चलाता था। कुछ दिन सब कुछ अच्छा चलता रहा। उसका पति शराबी था, जो कमाई करता था वो शराब में उड़ा देता था। संध्या दो बच्चों की माँ भी बन गई थी। इधर पति द्वारा शराब में सारे पैसे उड़ा देने से खाने के लाले पड़ गए थे। परेशान होकर वो अपने मायके लौट आई। इंदौर में रहते हुए संध्या ने एक स्वयंसेवी संस्था द्वारा कराए जाने वाले ब्यूटी पार्लर की ट्रेनिंग ले चुकी थी। गांव आकर अपने माता-पिता पर बोझ बनने की बजाय उसने घर पर ब्यूटी पार्लर शुरू कर दिया। धीरे धीरे उसका काम चलने लगा। उसने गांव में अपना घर भी बना लिया। उसने अपने ब्यूटी पार्लर में दो लड़कियों को काम पर रख लिया है। इस तरह एक छोटी सी ट्रेनिंग लेकर संध्या ने अपना काम तो शुरू किया ही, साथ ही उसने अन्य महिलाओं को भी रोजगार दिया। यह तो थी संध्या की कहानी। मैं गरीब या मध्यम परिवार की महिलाओं से कहना चाहूँगी कि वे अपनी रुचि के अनुसार कोई ट्रेनिंग ज़रूर ले। कहाँ से ले ट्रेनिंग? आजकल शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में सरकारी और गैर सरकारी संस्थाओं द्वारा महिलाओं को इस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है। सरकार के कुछ विभाग जैसे समाज कल्याण विभाग, महिला एवं बाल कल्याण विभाग, अल्पसंख्यक विभाग, सांस्कृतिक विभाग द्वारा समय समय पर महिलाओं को कारोबारी ट्रेनिंग दी जाती है। साथ ही अनेक स्वयंसेवी संस्थाएं भी महिलाओं को ट्रेनिंग देकर उन्हें अपने पैरों पर खड़े होने तथा समाज की मुख्य धारा से जोड़ने की कोशिश कर रही है। सरकार या स्वयंसेवी संस्थाओं द्वारा दी जाने वाली ट्रेनिंग मुफ्त होती है। ऐसी ट्रेनिंग के दौरान महिलाओं को रुकने व उनके खान पान की व्यवस्था भी संस्था द्वारा उपलब्ध करवाया जाता है। ट्रेनिंग के बाद कार्य को शुरू करने के लिए आर्थिक मदद या सब्सिडी वाले लोन उपलब्ध कराए जाते हैं।
किस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है? छोटे कारोबार शुरू करने के लिए खासकर सिलाई, कढ़ाई, ज्वेलरी मेकिंग, मेहंदी, अचार, पापड़, जैम, मुरब्बा, ब्यूटिशियन आदि की ट्रेनिंग दी जाती है ताकि इसे सीखने वाली महिलाएं बड़ी आसानी से अपना कारोबार शुरू कर सके। घर की एक महिला कोई एक ट्रेनिंग लेने के बाद घर के अन्य सदस्यों को भी सिखा सकती है। इससे उनकी इनकम दुगुनी हो जाती है। महिलाएं चाहे तो समूह बनाकर भी इस कार्य को कर सकती है। सरकार द्वारा समय समय पर लगाए जाने वाले व्यापार मेले में स्टॉल लगाने के लिए भी आमंत्रित किया जाता है। अपने राज्य से प्रतिनिधि के रूप में दूसरे राज्यों में मेले में स्टॉल लगाने के लिए भेजा जाता है। ऐसे में आने जाने, रुकने, खाने पीने आदि का खर्च सरकार उठाती है। अच्छा business करने वाली लघु महिला उद्यमियों को सरकार द्वारा पुरस्कार भी किया जाता है। सरकार द्वारा पुरस्कृत भी किया जाता है। बहनों से मैं कहना चाहूँगी, जब भी मौका मिले आप ऐसी ट्रेनिंग अवश्य कर लें। इसके लिए लोकल लेवल पर स्वयंसेवी संस्थाओं, महिला समूह से या सरकारी विभाग से संपर्क करती रहे। इस तरह के कारोबार से आप अपने पैरों पर खड़ी हो सकती है और समाज में अपनी एक पहचान के साथ साथ रुपए भी कमा सकती है। फ्रेंड्स, आप धीरे धीरे अपने काम को बढ़ाकर प्रति माह काफ़ी अच्छा कमा सकती है। इसके साथ ही साथ आप अन्य महिलाओं को भी रोजगार दे सकती है। business से संबंधित अधिक जानकारी के लिए हमारे ब्लॉग Business Mantra को पढ़ते रहे। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि घर बैठे business से संबंधित और अधिक जानकारी आप तक आसानी से पहुंचते रहे।